अंदा धुन्द फाइरिंग से दहला पटना पार्किंग को लेकर पचास राउंद फाइरिंग खोली बारी में दो लोगों की मौथ कई खाया वहनों में लगिया मैरिज हॉल में आगजनी और बाहर भारी पुलिस कर्मियों का जमावणा ये तस्वेरे हैं विहार की राजधानी पटना की जहां पार्किंग से गाड़ी निकालने के बाद विवाद में अंधा धुंद गोलियां चली और घटना से गुस्ताय लोगों ने आरूपी के घर और मैरिज हॉल को आग के हवाले कर दिया फायरिंग और आगजनी की घटना के बाद इलाके में तनाव के हालात हैं बताय जा रहा है कि ये विवाद पार्किंग को लेकर शुरू हुआ जब पूर्व पंचायत प्रतिनी धी टुंटुन यादव अपने गैरेच से गाड़ी निकाल रहे थे इस दौरान जेठुली पंचायत के मुखिया प्रतिनी धी ड्राइवर को टुंटुन यादव ने गाड़ी हटाने के लिए कहा इस बात को लेकर विवाद बढ़ गया और बच्चा राय के ड्राइवर ने ताबर तोड फाइरिंग कर दी जसमें दो लोगों की मौके पर ही मौत हो गई जब कि पाँच लोग गोली लगने से घायल हो गए फाइरिंग में खायल लोगों को पी एम सीच रेफर कर दिया गया है जहां एक शक्स की हालत गमभीर बनी हुई है वहीं पुलिस मौके पर है चान बीन शुरू कर दी गई है पुलिस का दावा है कि किसी भी आरोपी को बक्षा नहीं जाएगा जल्द सभी आरोपी कानून के शिकंजे में होंगे फिल्हाल नदी थाना क्षित्र के जेठूली गाउं के पूरे इलाके को पुलिस शावनी में तबदील कर दिया गया है तनाब के हालात को देखते हुए भारी पुलिस बल को तैनात किया गया है लेकिन दिन दहाडे हुई संसनी खेज वार्दात से बिहार की कानून विवस्था पर गंभीट सवाल खड़े हो रहे है सवाल है कि क्या बिहार में दबंगों को कानून का बिल्कुल डर नहीं है क्या बिहार में कानून विवस्था दम तोड़ रही है